आम आदमी पार्टी कंपटीशन में ही नहीं है कहीं भी।
हमारा विधायक विनय मिश्रा चोर है, सरेआम कहता हूँ चोर है।
आने वाले टाइम में 2025 में विनय मिश्रा भी नहीं रहेगा, विनय मिश्रा भी नहीं रहेगा, विधायक नहीं बनेगा, क्योंकि मेरी हाय मेरी बददुआ है।
दिल्ली नगर निगम के चुनाव जो है शुरुआत हो चुकी है, पार्टियां अपने अपने तरीके से प्रचार प्रसार कर रही हैं। जहां आम आदमी पार्टी फ्री पानी बिजली के मुद्दों को लेकर जनता के बीच में पहुंच रही है, तो वहीं bjp भी अपने जो ईडब्ल्यूएस फ्लैट्स दिए गए हैं गरीबों को या फिर साफ सफाई की बात कर रही है, इन सब मुद्दों को लेकर जनता के बीच में जा रही है और एक बार फिर से दोबारा से चुनने की बात कर रही है। इस वक्त हमारी मौजूदगी Sagarpur में है और हम लोगों से जानने की कोशिश यही कर रहे हैं कि आखिर आम आदमी पार्टी को क्यों चुना जाए या फिर bjp को चुनने का क्या फ़ायदा रह गया, इस बार क्या सोचती है जनता और क्यों किसको सरकार में लाना चाहिए, आम आदमी पार्टी को लाना चाहिए या जिस तरीके से कामकाज किए गए हैं आम आदमी पार्टी के द्वारा या फिर bjp के द्वारा जो काम किए गए हैं या जिस तरीके से मुद्दे गिनाए जा रहे हैं, उन बीच में हम Sagarpur पहुंचे हैं। और मैम सबसे पहले तो आपका नाम जानना चाहेंगे।
जी, मेरा नाम meena verma है।
मैम आपसे ये जानना चाहेंगे कि आपने अभी जिक्र किया कि जो है यहाँ हम Sagarpur में हैं इस समय, आपको क्या लगता है कि जो है क्या मुद्दे इस बार रहेंगे और आम आदमी पार्टी को चुनना चाहिए या नहीं चुनना चाहिए, इस पे आपकी क्या राय है?
देखिए, मैं तो यही कहना चाहूँगी कि आम आदमी पार्टी को जैसे देखा जाए तो पब्लिक बहुत खिलाफ हो रही है इनके कि भाई इन्होंने गलत करा, टिकट सबने पहले तो टिकट बांटने में गलत किया है, उसकी भरभोगी मैं भी हूँ। जो विधायक विनय मिश्रा नहीं है, उन्होंने भी मेरे से 10 लाख रुपए टिकट के नाम के लिए थे और उसके बावजूद जो यहाँ पे कुछ भी नहीं है, ना कार्यकर्ता ना वर्कर, और अपनी अच्छे उनके बैठ उठ अच्छी थी उनके घर में, उनके अक-, अपने संबंध होंगे तो उसके कारण नज़दीकी के कारण उन्होंने मेरी टिकट हो रही थी, मेरी टिकट काट के 10 लाख रुपए लेने के बावजूद उसको एक सिमी यादव है जिसे कोई जानता भी नहीं, उसको दे दी गई है।
मैम जैसे कि अभी आप जिक्र कर रही हैं कि जो है 10 लाख की जो है डिमांड आपसे की गई, यहाँ के जो स्थानीय विधायक हैं विनय मिश्रा, आपको नहीं लगता कि आम आदमी पार्टी जो, जो है जनता के बीच में या मुद्दों को लेकर आई थी कि हम भ्रष्टाचार को खत्म कर देंगे, उन्हीं के विधायक ऐसा कर रहे हैं, इस पे क्या कहना है आपका?
देखिए, मैं ये कहना चाहूँगी जो ये विनय मिश्रा जो विधायक है आम आदमी पार्टी का, तो इनके पिताजी भी पहले ये महाबल मिश्रा पूर्व सांसद हैं, तो उन्होंने कांग्रेस में भी इन्होंने ज़्यादातर इसी तरीके से पैसे लेके ही टिकट बांटी गई थी। मैं ये नहीं कहती कि अ-, arvind kejriwal जी गलत हैं, पार्टी गलत है, लेकिन जो विधायक है ना यहाँ पे हमारे द्वारका विधानसभा का, इन्होंने यहाँ पे भ्रष्ट ये इस तरीके के पैसे किस तरीके का इन्होंने एक तरह से भ्रष्टाचार यही फैला रहे हैं। और रही बात मेरे से पैसों की डिमांड इन्होंने ही करी थी पार्टी फंड के नाम को नाम पे लेके, लेकिन बाद में मुझे पता लगा कि ऊपर तो कोई पार्टी फंड ऐसा कोई जमा ही नहीं किया। मैंने उनसे ये भी कहा कि अगर मेरा पार्टी फंड तुमने जमा करा है तो मुझे उनकी रसीद भी दीजिए, पर्ची भी दीजिए, कुछ रसीद तो होगी। तो उन्होंने मना कर दिया, उनके पास कोई रसीद भी नहीं। इसके मतलब मेरे पैसे तो विधायक विनय मिश्रा ने खाए हैं, और जब मेरे पैसे उन्होंने खाए हैं तो टिकट तो मेरी भी बनती थी ना, तो मुझे देनी चाहिए थी ना टिकट। उसके बावजूद भी उन्होंने इतने धोखेबाजी लास्ट समय तक मेरे को उन्होंने भरोसे में रखा कि मैं तुम्हारा नाम चढ़ रहा है, तुम्हारा नाम चढ़ रहा है। अब आप देखिए ना, आप कह रहे हैं ना कि कार्यकर्ता सर्वे पे बात लेते हैं, सर्वे में नंबर वन पे, सर्वे में मैं इतने साल से कर रही हूँ, आप भी गए होगे क्षेत्र में, आपको मेरा नाम सबने लिया है, तो सर्वे में मेरा नंबर वन था। और ये बताइए, उनके जो रिश्तेदार नहीं थी तिलोत्तमा चौधरी, वो तो कांग्रेस पार्टी से तीन घंटे पहले उसे ज्वाइन करवाया गया था, तो वो उसका सर्वे में नाम कहाँ से आ गया?
जानना चाहेंगे, जैसे कि आपने जिक्र किया कि जो है 10 लाख की अमाउंट जो है आपने विनय मिश्रा को दिया, यहाँ के जो स्थानीय विधायक हैं, आपने इसके खिलाफ जो है कंप्लेन भी किया है या अभी तक नहीं किया है?
देखिए, मैंने इसकी कंप्लेंट है ना कमिश्नर के यहाँ पे भी करी है, उपराज्यपाल जी के यहाँ करी है, गृह मंत्रालय में करी है, ईडी में भी करी है। ईडी में भी इसलिए करी है कि जो हमारा पैसा खा रहे हैं ना, जो ये आज ये कह रहे हैं ना विनय मिश्रा कि भाई है ना कार्यकर्ता कोई नहीं, आ, केजरीवाल के नाम पे वोट पड़ता है, तो मैं ये कहना चाहूँगी कि विनय मिश्रा को कि विनय मिश्रा जी आप भूलिए मत कि आपका जो पिताजी हैं, जो काउंसलर जो बने थे ना, और जब विधायक का चुनाव लगे, जब से मैं साथ लग रही हूँ, और जब ये किस साल में थे, इन्होंने मुझे अपने पीछे टूट चप्पल भी टूट गई थी, इनके पीछे मैं नंगे पैर घूमी थी, इनके लिए वोट मांगते हुए, बच्चों को छोड़ के, भूखा प्यासा छोड़ के मैं घूमी थी। जो ये आज कार्यकर्ता को कुछ नहीं मान रहे ना, तो जो ये इनके जो पिताजी जो रिटायर हुए थे फौज से, तो इनके हज़ार रुपये पेंशन थी, हज़ार रुपये पेंशन थी, तो जो इतना ये पैसा जोड़ रहे हैं ना, ये 500 करोड़ का, अब तो कह रहे हैं कि 1200 करोड़ रुपए हो गए हैं उनके, अब सुनने में आ रहा है, तो कहाँ से जोड़ रहे हैं? राजनीति से तो इनके तो खा के ही तो जोड़े हैं। तो जो आज अगर हम कार्यकर्ता वर्कर नहीं होते तो इतना कमा लेते, ये इतना इन्होंने अंधेर गड्डी इतनी मचा दी है, इनका आने कभी पेट ही नहीं भरता। मैं तो ये कहूँगी कि जो कार्यकर्ताओं के साथ जिस तरीके से तो हो रहा है ये बहुत गलत है।
तो मैम आपसे एक लास्ट सवाल है, बाकी हम लोगों से और भी जानना चाहेंगे, तो ये माना जाए कि जिस तरीके से आप विरोध कर रही हैं या जिस तरीके से माहौल भ्रष्टाचार का आरोप आप लगा रही हैं, ऐसे में ये माना जाए कि यहाँ से आम आदमी पार्टी नहीं निकल रही है या फिर इस बार यहाँ पे नहीं चुन रहे हैं आम आदमी पार्टी को आप लोग?
देखिए, मैं तो जहाँ तक है जो मेरे संपर्क में है, आप लोग यहाँ पे जो इतनी ये लोग खड़े, इनसे पूछ लीजिए, आप अभी क्षेत्र में घूमे थे, आप घूम के आए हैं तो आपको भी पता लगा होगा इस टाइम मैंने विनय मिश्रा की वजह से आम आदमी पार्टी से सब खिलाफ है, कोई नहीं चाह रहा कि जो ऐसी, उन्होंने सबका यही कहना है कि उन्होंने ऐसी लेडीज़ को टिकट दी है, उनका चाहे कैसा भी ताल्लुकात संबंध था, उनका कैसा भी था, उनको ऐसी और लेडीज़ को टिकट दी जिसको कोई नहीं जानता, वो कार्यकर्ता नहीं है, हैं, तो उसीलिए उनके कह रहे हैं हमारे सिर पे जबरदस्त ठोपे जा रहा है, इसलिए कह रहे हैं हम झाड़ू पे कोई वोट नहीं देगा, इसीलिए हाँ, इस बार कोई झाड़ू पे वोट नहीं देगा। आप तो क्षेत्र में घूमे ही हैं, मेरे से ज़्यादा तो आपको ही पता है, मैं तो अपने घर में बैठी हूँ, लेकिन मेरे को जो इन्होंने दुख पहुँचाया है ना, तकलीफ पहुँचाई है ना, मैं खुद ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि भाई है ना, जो mcd चुनाव में ये खास करके द्वारका विधानसभा में कोई झाड़ू को वोट ना दे, नहीं तो विनय मिश्रा का सिर है जो आने वाले टाइम में 2025 में विनय मिश्रा भी नहीं रहेगा, विनय मिश्रा भी नहीं रहेगा, विधायक नहीं बनेगा, क्योंकि मेरी हाय मेरी बददुआ है। और ये पब्लिक करके दिखाएगी, क्योंकि जनता के पास वोट की ताकत है, जो जनता के बीच में मैं घूमती हूँ, इनका काम मैंने करवाए हैं, इनके सुख दुख में मैं शामिल हुई हूँ, मैं खड़ी हुई हूँ, तो यही मेरी ताकत है। और यही कह रही हैं कि हम झाड़ू पे वोट नहीं देंगे, तो झाड़ू से यहाँ से मुश्किल है।
सर आपसे ये जानना चाहेंगे कि Sagarpur में अभी हम इस वक्त मौजूद हैं, तो आपसे ये जानना चाहेंगे कि यहाँ पर आप लोग झाड़ू को पसंद कर रहे हैं, जिता रहे हैं, क्या है स्थिति अभी?
देखिए, सवाल झाड़ू या किसी पार्टी का नहीं होता। सवाल इस टाइम है कि हमारा विधायक कैसा हो। हमारा विधायक विनय मिश्रा चोर है, सरेआम कहता हूँ चोर है। मैं और meena verma हम दोनों उसको 10 लाख रुपए दे के आए थे, पार्ट पेमेंट करी है उसको, किस्तों में पैसे दिए हैं और उसके बाद बिल्कुल मुकर गया वो। आज पैसे देने से उसने मना कर दिया। पैसे हमने डायरेक्ट कंप्लेंट नहीं करी, मैंने भी कंप्लेंट करी है कमिश्नर विनय मिश्रा के खिलाफ, क्योंकि उसमें पैसा मेरा भी इन्वॉल्व है और meena verma का भी इन्वॉल्व है, हम दोनों का इन्वॉल्व है। कमिश्नर के कंप्लेंट हमने करी है 18 तारीख को, वो इसलिए करी है बाद में कि पहले हमने ये चाहा कि भाई पार्टी की बदनामी ना हो, विनय मिश्रा की बदनामी ना हो, पर जब उन्होंने पैसा देने से मना कर दिया, हमने बीच में डाले, दो आदमी डाले, दो व्यक्ति डाले, उन्होंने जब महाबल मिश्रा जी और विनय मिश्रा जी से बात करी और वो एकदम मुकर गए कि जी हमें कोई पैसा नहीं दिया गया है, तब हमें मजबूरी में कंप्लेंट करनी पड़ी और जो कि हमने 18 नवंबर को करी है।
तो इस बार आप लोग चुन रहे हैं Sagarpur से पार्षद आम आदमी पार्टी का, या फिर इस बार जो है विरोध हो रहा है आम आदमी पार्टी का?
देखिए, इस टाइम पे विरोध जो कार्यकर्ता है, जो क्रीम था आम आदमी पार्टी की, वो कोई भी कार्यकर्ता इस जो टिकट दी गई है सिमी यादव को, उसके साथ कोई भी नहीं लग रहा है। जब आप, आप समझ सकते हैं, जब कार्यकर्ता नहीं लग रहा, रीढ़ की हड्डी जो होती कार्यकर्ता होती है पार्टी की, जब वही काम भी नहीं कर रही है तो परिणाम तो आप जान सकते हैं। बाकी तो ईश्वर की मर्जी जो है वो आपको, अ, रिजल्ट आने पे पता लग ही जाएगा।
तो या एक साफ तौर पे क्या कह सकते हैं कि आम आदमी पार्टी यहाँ से हार रही है?
साफ तौर पे मैं ये कह सकता हूं कि आम आदमी पार्टी की जमानत जब्त होगी द्वारका विधानसभा से।
बताइए कि आम आदमी पार्टी को चुन रही हैं या नहीं?
नहीं।
नहीं चुन रही हैं।
नहीं, मीनू दीदी का कुछ का टिकट था तो वो मीनू दीदी को चाहिए, मीनू दीदी को मिलना चाहिए। गलत किए हुए हैं, हम लोग आम आदमी को नहीं दे सकते।
इस बार आप लोग आम आदमी पार्टी को नहीं चुन रही है इसी वजह से कि टिकट नहीं दिया गया और जिस तरीके से अभी पैसे देने की बात हुई इसको लेकर।
नहीं दे सकते इसी के लिए।
चलिए, आपका नाम क्या है?
अनवरी बेगम।
बताइए कि आम आदमी पार्टी को अभी Sagarpur में हम लोग हैं तो चुन रही हैं आम आदमी पार्टी को कि नहीं?
नहीं, हम लोग आम आदमी पार्टी को नहीं चुन रहे हैं। मीनू दीदी को टिकट मिलना चाहिए, मिला नहीं, तो इसलिए हम लोग आम आदमी पार्टी को वोट नहीं देंगे।
बताइए कि आम आदमी पार्टी को क्यों नहीं आप लोग Sagarpur से चुन रहे हैं? या
मीनू जी को जो टिकट मिलना था वो उनको नहीं मिला, उनको दूसरों को दे दिया गया, तो इसलिए आम आदमी पार्टी का हम साथ नहीं है।
लेकिन ये नहीं लगता कि जिस तरीके से आप लोग कह रहे हैं कि आम आदमी पार्टी काम नहीं कर रही है क्या, या जो यहाँ के विधायक हैं उनके द्वारा काम नहीं किया गया है?
देखो, काम तो, तो उनको पता है, बाकी जो हमारा कहना काम है, उनको टिकट मिलना चाहिए था मीनू जी को, उनको टिकट नहीं दिया गया, दूसरों को दिया गया है, तो ये गलत बात है ना। पैसे भी ले लिए फिर भी टिकट नहीं मिला, ये तो विधायक की गलत बात है ये।
हम्म, तो मतलब बताइए कि आम आदमी पार्टी को आप लोग क्यों नहीं चुन रहे हैं?
टिकट तो मिलना चाहिए पर कोई दिया नहीं तो अब अफसोस हो रहा है इंसान को। इतना पैसा जमा करके भी पछता रही हैं ना, दुखी हैं इंसान, तो मिलना चाहिए।
तो यहाँ से अभी जो आम आदमी पार्टी की पार्षद अभी जो उम्मीदवार हैं उनको फिर चुनेंगी आप लोग की वोट देने जाएंगे कि नहीं आम आदमी पार्टी को?
क्योंकि जो उन्होंने किया उनका पार्टी नहीं की है, जो केजरीवाल ने किए हैं वो उनका पार्टी नहीं कर रहे हैं। पहले कुछ और अब कुछ और करते हैं। कि कहना है, सुनने की मतलब हुआ कि हम ये करेंगे वो करेंगे, अब बाद में जीतने के बाद तो कुछ मिलता ही नहीं है। हमने पाँच छः बार फार्म राशन कार्ड का जमा कर दिया, हमें आज तक भी नहीं बना राशन कार्ड। मेरा बच्चा हैंडीकेप का है, कुछ भी नहीं मैं जानती हूँ, मैं धक्का खा खा के लॉकडाउन में रही हूँ, पर मेरे को राशन कार्ड मेरे बच्चे को नहीं मिलता है। जब जाओ तो कहता है तुम्हारा पति का इतना सैलरी है, ये है वो है, क्या लेबर ग्रेड का मेरे पति हैं, पेंट करते हैं खाते हैं। मेरा बच्चा हैंडीकेप का है, आज तक कुछ भी नहीं बना।
आम आदमी से मतलब फ़ायदा नहीं मिल रहा जो आम आदमी पार्टी कहती है।
जो उसका पेंसिल के लिए कई बार तैयार किया, अभी तक उसका पेंसिल के कोई सुनवाई नहीं है। हमने रेलवे टिकट का भी अप्लाई किया, उसका भी हमें कोई सुनवाई नहीं है। तो किससे बताएं, हमारे पास है वोट, पर मैं वोट किसी को नहीं देंगे। जब इंसान हमारे लिए नहीं कर रहा है, राशन के लिए जाओ तो कहेंगे नहीं तुम्हें क्या है, हाथ गोर भगवान दे रखे। पर जो मेरा बच्चा है उसको लेके मैं धक्का खा रही हूँ। जब वोट लेने की बारी आती है तो कर जोड़ते हैं कि हमें दो हमें दो, पर हमारे लिए कुछ नहीं होता है।
देखिए, जैसे कि यहाँ के हमारे क्षेत्रीय विधायक हैं श्री विनय मिश्रा जी, ये ज़मीनी स्तर पर इन्हें इन्होंने कभी काम नहीं किया, ठीक है। जब भी, और सबसे बड़ी बात जो इनकी पार्टी के कार्यकर्ता है रीढ़ की हड्डी, ये सिर्फ राजनीति करना चाहते हैं, सिर्फ सीएम केजरीवाल के नाम पे, अपने काम के नाम पर ये राजनीति बिल्कुल भी करना नहीं जानते। जब भी ये क्षेत्र में आते हैं वोट मांगने के लिए तो ये साफ कहते हैं कि सीएम केजरीवाल के नाम पर फ्री बिजली फ्री पानी के नाम पे वो मतलब वोट मांग के चले जाते हैं। और लेकिन ये कभी भी अपने गली मोहल्ले गलियां बनाना टूटी फूटी, जैसे कि आप कहीं भी क्षेत्र में जाके देख सकते हैं काफ़ी गलियां हैं, डाबड़ी वार्ड वगैरह में भी, हमारे एरिया में भी काफ़ी गलियां हैं। तीन साल हो गए विधायक जी को विधायक बने हुए, लेकिन उन्होंने उन गलियों को कभी दौरा भी नहीं किया। उन्होंने उन गलियों का सुख दुख भी नहीं देखा कि लोग कैसे जी रहे हैं, कैसे मतलब गलियों में पानी भर जाता है, मतलब गड्ढे हो जाते हैं। पैसा खाना जानते हैं, लोग गिर जाते हैं, लोगों के हाथ टूटते हैं, पैर टूटते हैं, लोग गालियां देते हैं मुंह भर भर के विधायक जी को, लेकिन इतनी बद्दुआं वो लोगों से ले रहे हैं, लेकिन फिर भी वो सिर्फ पैसा खाना जानते हैं। वो लोगों की मतलब लोगों के बीच में कभी आना नहीं चाहते। वो सोचते हैं कि हम हमेशा जीतेंगे तो सीएम केजरीवाल के नाम पे जीतेंगे। और कार्यकर्ताओं को तो कहते हैं कि कार्यकर्ता कोई कुछ नहीं किया, वोट देती है। और ये तो वो ये भी कहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा सौ या दो सौ वोट का फ़र्क पड़ेगा, आम आदमी पार्टी की लहर है तो सारे वोट सीएम साहब को ही जाएंगे।
मतलब अपने कैंडिडेट के नाम पे वो चुनाव नहीं लड़ रहे, वो सीएम के नाम पर चुनाव लड़ रहे हैं।
तो आप लोग ये बताइए कि यूथ के नाते बताइए कि सागरपुर में आम आदमी पार्टी जीत रही है या हार रही है?
एक तरफा आम आदमी पार्टी हार रही है सागरपुर में भी और पूरी द्वारका विधानसभा में आम आदमी पार्टी हार रही है एक तरफा।
अच्छा,
आम आदमी पार्टी कंपटीशन में ही नहीं है कहीं भी।
चलिए देखिए, आक्रोश पूरा जो है दिख रहा है। यूथ के नाते हम लोगों से बात कर रहे हैं और यही जानने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिर क्यों हार रही है और भ्रष्टाचार जो खत्म करने की बात आम आदमी पार्टी लगातार करती आई है जब से सत्ता में आई है, लेकिन खत्म नहीं हो रहा है। और उसके बड़े-बड़े आपको उदाहरण सुनाई दे रहे हैं। दस-दस लाख रुपए जो है कार्यकर्ताओं से वसूला जा रहा है। और लोगों से और भी जानने की कोशिश यही करेंगे कि आखिर जो है आम आदमी पार्टी क्यों हार रही है सागरपुर विधानसभा से या पूरे द्वारका विधानसभा में, ये लोगों से हम जानने की कोशिश कर रहे हैं। कैमरे के पीछे हमारे सहयोगी विशाल, मैं शिवशंकर उपाध्याय, धन्यवाद।